नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो सेकंड कॉल है वो है GIC। GIC के अंदर बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों आज है थर्टी फर्स्ट दिसंबर और दिन के डेढ़ बज रहा है, लाइव मार्केट ओपन है। तो GIC general insurance corporation of India, तो जिस तरह से एलआईसी के आईपीओ के लिए आईपीओ आने के वेटिंग में है, उस तरह से GIC का GIC ऑलरेडी मार्केट के अंदर ट्रेड करता है, मार्केट के अंदर है। तो GIC के क्यों बोल रहा हूँ इस टाइम में सही समय बाय करने हैं, क्योंकि देखिए आप चलेंगे जो भी मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं तो आप बगैर आपके पास कोई भी व्हीकल होगा आपको उसके लिए जनरल इंश्योरेंस लेना कंपलसरी है। बगैर इंश्योरेंस के आप रोड पे गाड़ी को नहीं चला सकते क्योंकि ये कंपलसरी है। क्योंकि एक्सीडेंट होता है, कुछ भी होता है, उससे रिकवरी के लिए आपको इंश्योरेंस चाहिए होता है, ऑन डैमेज के लिए भी इंश्योरेंस की रिक्वायरमेंट होती है। और जनरल इंश्योरेंस की जिस तरह से ग्रोथ बढ़ी है और मुझे लगता है गवर्नमेंट जिस तरह से एक्शन ले रही है, आने वाले 2000 जब हमारा 22 चलेगा तो 22 में डिमांड काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगी जनरल इंश्योरेंस की। जिस तरह से आप देख ही रहेंगे हर कोई अब जनरल इंश्योरेंस की तरफ फोकस करता है, जनरल इंश्योरेंस हर कोई लेना पसंद कर रहा है इस टाइम पे। तो चलते हैं इसके सही समय से बाय करने, ये भी समझते हैं। तो देखिए कंपनी की वेबसाइट पे हूँ, general insurance corporation of India, तो GIC के नाम से शॉर्ट की से नाम भी सर्च कर सकते हैं। तो ये GIC nse BSE दोनों पर रजिस्टर्ड है। तो बेसिकली आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं किस सेक्टर की कंपनी है, क्या वेंचर है, ठीक है ना। तो कॉर्पोरेशन ऑफ गवर्नमेंट सेक्टर का है, ठीक है ना। ये आप समझ सकते हैं general insurance corporation of India, like LIC, life insurance, life insurance corporation of India, GIC general insurance corporation of India. तो बेसिकली यही होता है, हमारा सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है इंश्योरेंस का, जनरल इंश्योरेंस का। तो अब चलते हैं इसके अंदर चल क्या रहा है, क्या सही समय से आप बाय करने का है वो भी देखते हैं। तो अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए GIC के अंदर आज चल क्या रहा है, आज ये साढ़े पाँच परसेंट की तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। क्या वजह तेजी की वो भी जानेंगे। तो कब से फाउंडेड हुआ था ये कॉर्पोरेशन? ये कॉर्पोरेशन फाउंडेड हुआ था 22 नवंबर 1972 में। कब फाउंडेड हुआ था इंडिया के अंदर? 22 नवंबर 1972 को। तो आज ये ओपन होता है एक सौ चौंतीस रुपये तीस पैसे पे, हाई मारा एक सौ तिरालीस रुपये पैंसठ पैसे का, लो मारा एक सौ चौंतीस रुपये तीस पैसे का। फिफ्टी टू हाई है दो सौ चौवालीस रुपये बीस पैसे का, फिफ्टी टू लो है एक सौ सोलह रुपये साठ पैसे का। आज ये साढ़े पाँच परसेंट की तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। आ, पाँच दिन के अंदर भी इसने पाँच percent point forty percent return दिया पॉजिटिव में। वन मंथ में अभी तक माइनस में zero point zero point twenty one percent return दिया माइनस में। अभी वन मंथ से चला नहीं है, सिक्स मंथ से भी नहीं चला शेयर, सिक्स मंथ से कम शेयर के अंदर मूवमेंट नहीं है, यानी सिक्स मंथ के अंदर अभी तक हमें रिटर्न दिया माइनस में थर्टी टू पॉइंट सिक्सटीन परसेंट।
अब देखिए ईयर टू डेट अभी ईयर के अंदर भी 0.89 परसेंट ग्रोथ करी है अभी तक इसने ईयर टू डेट आज तक में। तो ये थोड़ा सा इंडिकेशन होता है समझने वाले कि मूवमेंट जब बनता है सही मूवमेंट में हमें बाय करना होता है, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं जब मूवमेंट होता है तो मूवमेंट में ही बाय करके बैठ जाते हैं अपर लेवल पे। मूवमेंट जब बनना होता है जब लेना होता है, जब अपर लेवल पे चला गया उसके बाद शेयर में प्रॉफिट बुकिंग होती है। तो मोस्ट ऑफ के साथ क्या होता है कि ऊपर लेवल पे शेयर को बाय करके बैठ जाते हैं और वो सोचते हैं अब यहाँ से ऊपर जाएगा, बट वहाँ से ऊपर नहीं जाता क्योंकि चार्ट एनालाइज कुछ करते नहीं है। उसके बाद उसमें गिरावट देखने को मिलती है और अच्छा खासा प्रॉफिट के साथ वो लॉस करते हैं अपना। तो मेरा एक ही पर्पस रहता है कि आप लोगों को अच्छे फंडामेंटल के साथ अच्छा शेयर देना और आपके प्रॉफिट बुक कराना और आपके कैपिटल को ग्रोथ कराना, मेरा यही की पर्पस पर्पस रास्ता है। तो बेसिकली अभी तक आपने अपना वीडियो लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं तो प्रमोटर के पास इसकी होल्डिंग है, यानी गवर्नमेंट के पास खुद की होल्डिंग है पिचासी पॉइंट सेवेंटी एट परसेंट गवर्नमेंट के पास ही है। डी I S की होल्डिंग है ग्यारह पॉइंट तीन, पब्लिक की होल्डिंग है two point forty nine, F I S की होल्डिंग है जीरो पॉइंट सिक्सटी नाइन। तो सबसे अच्छा इंडिकेशन क्या है, प्रमोटर के पास सबसे ज़्यादा होल्डिंग है इसकी एट्टी फाइव, यानी गवर्नमेंट के पास खुद की इसकी होल्डिंग है। तो सबसे अच्छी बात इसके अंदर यही है। तो ये देखिए समझने वाली बात है कि प्रमोटर की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है और उसके बाद डी I C यानी डोमेस्टिक इन्वेस्टर की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है। ये होल्डिंग से ही आपको समझ आना चाहिए कि भैया कि इसके अंदर कंपनी का मैन गवर्नमेंट भी एक्टिवली इसको मैनेज अपने पास रख रही है इसके शेयर को, और डी I C भी अपने शेयर को इसके पास लेने का, डी I S की होल्डिंग देखिए कितनी है, इलेवन पॉइंट, पब्लिक की होल्डिंग से कम है। तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन होता है किसी भी शेयर को, काफ़ी अच्छा शेयर है, इसलिए इसके अंदर डी I S की होल्डिंग है काफ़ी अच्छी। थोड़ा सा इसका मोटा ओवर ओवरव्यू समझ लेते हैं, फाइनेंशियली समझेंगे तो क्वार्टर टू के रिजल्ट के बारे में बात नहीं करेंगे इसके बारे में। तो ये nse B S E पे दोनों पे दोनों पे चलता है share, General Insurance Corporation of India. तो इसका मार्केट कैप है चौबीस हज़ार सात सौ बहत्तर करोड़ का, स्टॉक पी है ninety nine point ninety six, R O C इसका थर्टीन पॉइंट एटीन, एंड डिविडेंड अभी तक नहीं दिया है, और बुक वैल्यू इसके वन सेवेंटी एट की है, और return of equity R O E इसके eight point thirty five percent, face value इसके फाइव रुपीज़ की है। तो बेसिकली इसके अंदर इंडिकेशन क्या है, कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है और stock trade trading at zero point seventy nine times of book value. तो बुक वैल्यू के जीरो पॉइंट सेवेंटी नाइन के बुक वैल्यू पर ट्रेड करा शेयर इस टाइम पे। तो इसका ओवरव्यू ज़्यादा नहीं समझते, इसके अंदर चलते इसके अंदर और क्या प्लस पॉइंट है वो देखते हैं। तो ये tickertap के साइड पे आ चुका हूँ। tickertap के साइड पे आज ये इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है। सिक्सटी परसेंट एनालाइजर इसमें बोल रहे हैं इसमें बाय करने के लिए, सिक्सटी परसेंट एनालाइजर में बोल रहे हैं बाय करने के लिए। तो ये देखिए last quarter, last year year wise देखेंगे तो सेल, सेल में ग्रोथ देखने को मिली थी, प्रॉफिट में ग्रोथ देखने को मिली थी। देखिए 2020 के अंदर इनकी सेल थी फिफ्टी टू पॉइंट टेन, वो घटके हुई है सेल इनके forty eight point fifty nine, क्योंकि कोविड के चलते हुए इनके सेल में इजाफा देखने को मिला था। और उसके बाद प्रॉफिट में इजाफा देखने को मिला है, क्योंकि एक्सपेंस तो हुआ नहीं तो प्रॉफिट में इजाफा इसलिए देखने को मिला है। तो जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन का वॉल्यूम में बिजनेस स्टैंडर्ड में एक न्यूज़ आई है दो घंटे पहले, वॉल्यूम में इंक्रीज हुई है, और ठीक है ना।
और ये चार घंटे भी आई थी आईआरडी की जीआईसी की वो हुई थी, अपडेट हुई थी एलआईसी को लेके। तो एलआईसी के जिस दिन सिस्टम में आएगा, जिस दिन से आईपीओ लॉन्च हो जाएगा, उस दिन के बाद से शेयर के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगी कि जीआईसी और एलआईसी के दोनों ही एक दूसरे पैरेलल में चलते हैं। अब चलते हैं इसके अंदर, इसका डेली चार्ट मैंने ओपन कर लिया, तो डेली चार्ट पे अंदर देखते हैं इसका चल क्या रहा है। तो ये देखिए इसका डेली चार्ट पे जिस तरह से वॉल्यूम के साथ, हैवी वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग हो रही है। ये देखिए कितना बड़ा बार बना है इसमें, और जो ये इन्वर्टेड हैमर जो कैंडल जो बन रही है आज के दिन में, तो हमें क्या करना है आज के दिन में इसके अंदर स्टॉप लॉस रखना है एक सौ बत्तीस रुपये का स्टॉप लॉस इसे बाय करके चलिए। कल के दिन इसमें प्रॉफिट बुकिंग होती है, होने दीजिए, मगर इसमें 132 के स्टॉप लॉस से बाय करेंगे आपको, आपको अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए दस दिन की कैंडल को एक ही झटके में इसने कवर कर दिया, दस दिन की गिरावट को एक ही झटके में कवर कर दिया इसने। ये देखने वाली बात है। देखिए यहाँ गिरा था बीस दिसंबर को, आज इकतीस दिसंबर, यानी दस दिन की गिरावट को एक ही झटके में कवर कर ले, एक ही दिन में पूरा गिरा था, एक ही दिन में पूरा कवर भी कर ले इसने, और वॉल्यूम के साथ बाइंग हुई है इसमें। और देखिए आरएसआई भी इसका अब ट्रेंडिंग है, एमएससीडी भी, आरएसआई एक झटके में, देखिए आज सुबह आरएसआई थर्टी नाइन पे था, सीधा झटके एक ही झटके में फिफ्टी सिक्स हो गया आरएसआई। और देखिए कितना हैवी वॉल्यूम के साथ ये बार बना हुआ है, और देखिए किस तरह से स्लाइडली एमएससीडी पे ब्रेकआउट आ चुका है। तो और ब्रेकआउट तीन दिख रहे हैं, आरएसआई, एमएससीडी, और ये देखिए किस तरह से वीडब्ल्यूएपी पे ब्रेकआउट आ चुका है। तो आपको क्या करना है, 132 के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट यहाँ से आएगा आज का कितने का हाई है, एक सौ तिरालीस। मेरा पहला टारगेट है यहाँ से 145 का, वो शायद आज इवनिंग क्लोजिंग में आ जाए या मंडे मॉर्निंग में आ सकता है। तो पहला टारगेट यहाँ से आएगा हमारा 145 का। 145 जैसे ही कवर करेगा, क्योंकि इस तरह से टेरिटरी देखिए कि 145 पे ये देखिए यहाँ पे एक नेकलेस है 149 की, तो जैसे इस एरिया की टेरिटरी में आएगा शेयर, देखिए यहाँ पे ये इस, इस कैंडल पे आएगा शेयर, तो 145 जैसे ख़त्म करेगा तो वैसे इस टेरिटरी में आएगा। तो दूसरा टारगेट हमारा 150 का, सेकंड टारगेट है 150। जैसे 150 कवर करेगा तो इस कैंडल को हेडल बन रहा है यहाँ पे 165 के कैंडल है, बट यहाँ पे हम 160 तक के टारगेट लेके चलेंगे, 155 के टारगेट लेके चलेंगे। शॉर्ट टर्म के टारगेट है, 10 से 15 दिन के टारगेट लेके चलेंगे। पहला टारगेट 145 का, दूसरा टारगेट डेढ़ सौ रुपये का, तीसरा टारगेट एक सौ पचपन रुपये का। इन तीन टारगेट का बाय करिए, पैसे साल होल्ड रखिए। देखिए इधर देखिए वॉल्यूम देखिए, यहाँ पे जो एक कैंडल है, इस कैंडल का वॉल्यूम देखिए, ये जो यहाँ पे कैंडल थी एक सौ डेढ़ सौ तक की थी, और यहाँ भी वॉल्यूम के साथ बाइंग हुई, इस एरिया को कवर हो रहा है इस टाइम पे, ये देखिए समझने वाली बात है। तो एरिया कवर हो रहा था, मुझे यहाँ से लगता है 132 के स्टॉप लॉस से आज भी आप बाय कर सकते हो, अभी भी इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हो। तो पहला टारगेट 145 का, दूसरा टारगेट 150 का, तीसरा टारगेट एक सौ पचपन रुपये का। इन तीन टारगेट के बाय करिए, पेशेंस साल होल्ड रखिए। अब थोड़ा सा इसका वीकली चार्ट और देख लेते हैं। तो वीकली चार्ट पे भी इंडिकेशन जो दिख रहा है, जिस तरह से इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बन रही है, देखिए वीकली चार्ट पे भी जो इंडिकेशन दिख रहा है, ये देखिए जिस तरह से बुलिश कैंडल बन रही है, ये देखिए स्लाइटली देखिए ये आर एस आई भी 41 के अबव जा चुकी है।
तो गिरावट जितनी होनी थी वो हो चुकी है शेयर के अंदर। अब ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है और वॉल्यूम के साथ बाइंग हो रही है, तो इसमें हमारे को लगता है अब बाइंग और देखने को मिलेगी। तो 132 का स्टॉप लॉस रखिए, पहला टारगेट यहाँ से आएगा 145 का, दूसरा टारगेट डेढ़ सौ रुपये का, तीसरा टारगेट एक सौ पचपन रुपये का। ये देखिए 200 तक के टारगेट इसमें दिख सकते हैं ईजिली। बट आपको क्या करना है, 10 से 15 दिन के लिए वेट एंड वॉच पे रखना है इसको, अपने पोर्टफोलियो में ऐड करिए और अपना कैपिटल और ग्रोथ करिए, प्रॉफिट के साथ अपना निकल जाइए। और भी शेयर आपको डे बाय डे मिलते रहते हैं, तो ऐसे ही आपको मौके मिलते रहेंगे, अच्छे अच्छे शेयर मिलते रहेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद so much for watching this video.